हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम tally में सीखने जा रहे हैं godown entry और purchase return, sales return and cheque bounce entry. तो godown का मतलब ये होता है कि एक हमारी एक ऐसी लोकेशन जहाँ पर हम अपना इकट्ठा माल रखते हैं, ओके। और purchase return का मतलब ये है कि आप जब कुछ प्रोडक्ट परचेस करेंगे और परचेस करने के दौरान जो भी गुड्स की कुछ क्वांटिटीज़ अगर बेकार निकलती है तो उसको हम वापस उस पार्टी को कैसे रिटर्न करेंगे, या फिर अगर आप किसी पर्सन को कुछ प्रोडक्ट सेल करते हैं तो सेल करने के दौरान सामने वाली पार्टी के पास कुछ प्रोडक्ट्स बेकार निकल जाता है तो वो जब हमें रिटर्न करता है, सेल रिटर्न करता है, तो उसकी एंट्री हम कैसे करते हैं वो आज हम इस वीडियो में पूरा क्लियर करेंगे, ओके। तो सबसे पहले आपको कीबोर्ड की सहायता से एफ इलेवन बटन को प्रेस करना है। एफ इलेवन बटन दबाने के बाद आपको जाना है इन्वेंट्री फीचर पर। हमें यहाँ पर इन्वेंट्री फीचर पर जाने के बाद यहाँ पर लिखा आ रहा हमारा मेंटेन मल्टीपल godown entry, ठीक है। यहाँ से आपको मेंटेन मल्टीपल godown यस करना है इस सहायता से। जिसके बाद आपको यहाँ पर दिख रहा है use debit note and credit note, ये ऑप्शन आपको यहाँ से यस करना है। डेबिट नोट, ये तीनों ऑप्शन हम यहाँ से यस करेंगे और आपको करना है लास्ट तक इंटर प्रेस, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि सबसे पहले अकाउंट इन्फॉर्मेशन पे जाकर लेजर क्रिएट कर लेते हैं हम। सबसे पहले हम ऑनर की लेजर क्रिएट कर लेते हैं, जैसे Raj, capital account, enter. Next bank का ledger, S B I bank. Bank कौन से अकाउंट में जाएगा हमारा, बैंक अकाउंट में, इंटर। इसके बाद आपको लिखना है यहाँ पर आइटम परचेज। आइटम परचेज यानी कि परचेस अकाउंट में जाएगा हमारा। आइटम सेल करेंगे हम, अकाउंट आपका चेंज हो जाएगा सेल्स अकाउंट, इंटर। अब हमें एस्केप की सहायता से बाहर आ जाना है और आपको क्रिएट करना है इसे godown. इन्वेंट्री फीचर इंफॉर्मेशन पर जाएं आप और यहाँ पर आपका godown ऑप्शन दिख रहा है। तो जो भी आपके godown यानी कि कितनी आपकी शॉप या कितनी कंपनी है, उन कंपनियों के आप यहाँ पर godown में टाइप करेंगे। जैसे हम एक लिख रहे हैं यहाँ पर इंग्लिशपुरा Sehore, ये हमारा एक godown का नाम हो गया। दूसरा मान लीजिए बड़ा बाज़ार, ये भी एक आपका godown है, ओके, इंटर। तो यहाँ से आपको godown क्रिएट कर लेना है, जो भी आपकी शॉप का नाम है, जो भी आपकी कंपनी का नाम है, तो वो आप कहाँ टाइप करेंगे, godown के अंदर। अब हम बनाने जा रहे हैं वाउचर, यानी कि purchase return और sales return के लिए वाउचर हमें क्रिएट करना होता है। तो आप जाएंगे वाउचर टाइप पर, कहाँ जाएंगे, वाउचर टाइप पर जाना है आपको, क्रिएट करना है। हम यहाँ पर टाइप करेंगे purchase return, purchase return. Purchase return के अंतर्गत हमारे क्या आएगा यहाँ से डेबिट नोट। तो स्टूडेंट्स हमने पिछली वीडियो में सीखा था कि डेबिट नोट मतलब क्या होता है, डेबिट मतलब क्या होता है, क्रेडिट मतलब क्या होता है। तो डेबिट मतलब जब भी हमारे पास कुछ प्रोडक्ट रिसीव होता है, प्रोडक्ट हम जब खरीदते हैं तो हमारे पास प्रोडक्ट क्या होगा, डेबिट होगा। डेबिट मतलब प्राप्त होना, इसलिए हम यहाँ पर क्या करेंगे, डेबिट नोट। लास्ट तक इंटर प्रेस करें। नेक्स्ट अपन बनाएंगे यहाँ पर sales return. Sales return, sales return यानी कि जब भी हमारे पास से कुछ प्रोडक्ट हम सेल करते हैं तो हमारे पास से माल क्या होता है, गुड्स क्या होता है, क्रेडिट होता है, यानी कि हम करेंगे यहाँ पर क्रेडिट नोट। लास्ट तक इंटर प्रेस करें। ओके, अब कीबोर्ड यानी कि एस्केप की सहायता से बाहर आ जाए। अब हम जाएंगे अब अकाउंटिंग वाउचर पर। अकाउंटिंग वाउचर पर जाने के बाद सबसे फर्स्ट टाइम हमें बिजनेस स्टार्ट करना है। रिसीव वाउचर में जाकर कैश, यहाँ पर नाम लिखें ओनर का राज, कितने लाख रुपए आप इन्वेस्ट करने जा रहे हैं कंपनी के अंदर वो आप यहाँ पर टाइप कर लें, इंटर। अब हम कर रहे हैं परचेज, तो एफ नाइन कीबोर्ड की सहायता से प्रेस करें और यहाँ पर आपका लिखा हुआ है परचेस। यहाँ पर हम बिल नंबर चढ़ाएंगे, जो भी बिल के ऊपर नंबर रहते हैं आप यहाँ पर टाइप करें। पार्टी अकाउंट नेम यानी कि हम यहाँ पर अभी कैश में परचेस कर रहे हैं तो कैश कर दें, और अगर उधार में आप किसी पार्टी से परचेस कर रहे हैं तो उस पार्टी का नाम लिख दें कैश की जगह, ठीक है। यहाँ लिखा परचेस लेजर, यानी कि आप क्या परचेस कर रहे हैं, आइटम परचेस। अभी हमने स्टॉक ग्रुप और स्टॉक आइटम क्रिएट नहीं करा है, लेकिन हम क्या करेंगे, अल्टर के साथ सी प्रेस कर कर डायरेक्ट ही स्टॉक आइटम ग्रुप बनाएंगे, है ना। अल्टर के साथ सी प्रेस करें कीबोर्ड की सहायता से, और आप जैसे क्या परचेस कर रहे हैं उसका नाम लिखें, जैसे हम यहाँ पर लिख रहे हैं हार्ड डिस्क, एंटर प्रेस करें। यहाँ पर आप ग्रुप बनाएं, क्या है, कंप्यूटर, यानी कि हार्ड डिस्क कहाँ पर लगती है, कंप्यूटर के अंदर, तो ग्रुप हमारा कंप्यूटर हो गया। यूनिट फिल करें कि कंप्यूटर को आप किलो में या लीटर या पीस में कैसे लेंगे, आप पीस फिल करते हैं हम यहाँ पर। फॉर्मल नेम में पूरा नाम पीसेस, इंटर, लास्ट तक इंटर दबाएं। अब आपसे यहाँ पर सिलेक्ट हो रहा है godown. Godown यानी कि आपको जो हार्ड डिस्क परचेस कर रहे हो किस godown के अंदर, किस कंपनी या किस दुकान के अंदर आप ये खरीद कर डाल रहे हैं, उस कंपनी या godown का नाम डाल। जैसे हम यहाँ पर बड़ा बाज़ार सेलेक्ट कर रहे हैं, बड़ा बाज़ार के अंदर हम ये परचेस करके डालेंगे। कितनी क्वांटिटी, मान लीजिए ट्वेंटी क्वांटिटी। रेट, रेट हम डाल देते हैं यहाँ पर वन थाउजेंड रुपीज़। एंटर प्रेस करें।
नेक्स्ट अंडर के साथ सी प्रेस करेंगे अपन यहाँ पर। जैसे मान लीजिए अब हम ले रहे हैं माउस, माउस ये भी किसके अंतर्गत आता है हमारा कंप्यूटर के अंतर्गत, पीस में परचेस करेंगे। ओके, लास्ट सेकंड टर्न, ये हमारा वापस हम बड़ा बाज़ार के अंदर खरीद कर डाल रहे हैं। अगर आप दूसरी जो भी आपकी शॉप है, किस शॉप के अंदर आप डाल रहे हो वो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। ओके, जैसे हम अभी बड़ा बाज़ार के अंदर ही हम परचेस कर कर क्वांटिटी डाल रहे हैं। जैसे इसके भी हम ट्वेंटी पीस कर रहे हैं, रेट दो सौ रुपये इंटर। ठीक है, तो इस प्रकार हम क्या करते हैं कि परचेस की एंट्री करते हैं, यानी कि godown के अंदर हम परचेस कर कर ये डाल दिया। अब हमें क्या करना है कि मान लीजिए आपके पास कुछ क्वांटिटी बेकार निकल गई तो उसको रिटर्न कैसे करते हैं। तो रिटर्न करने के लिए आप यहाँ पर क्या क्लिक करेंगे, डेबिट नोट पर। यहाँ पर आपका डेबिट नोट शो हो रहा है। ओके, तो डेबिट नोट में जैसे आपने क्लिक करा है यहाँ पर, तो आपके सामने लिखा आ रहा purchase return, यानी कि हमने डेबिट नोट का नाम क्या चेंज कर दिया, purchase return. Purchase return पे क्लिक करें आप, जो भी आपके बिल था उस बिल का नंबर वापस यहाँ पर फिल करें। पार्टी अकाउंट नेम जैसे हमने कैश में खरीदा था तो कैश में ही वापस रिटर्न कर देंगे। क्या आइटम परचेस, जैसे हमने क्या रिटर्न करना चाह रहे हैं, हार्ड डिस्क। अब हार्ड डिस्क आपने ट्वेंटी पीस यहाँ पर परचेस किया था, लेकिन आपके पास कितनी क्वांटिटी बेकार निकल चुकी है और किस godown से आपने रिटर्न कर रहे हैं वो वापस आप godown सेलेक्ट करें। यहाँ पर क्वांटिटी जैसे मान लीजिए टू क्वांटिटीज हमारे पास बेकार निकल गई, जैसे आपने टू क्वांटिटी यहाँ पर प्रेस करा है ऑटोमेटिक आपका रेट वापस आ गया है, यानी कि जिस रेट से आपने परचेज किया था उसी रेट से हमें वापस रिटर्न करना है। लास्ट तक इंटर दबाएं। नेक्स्ट क्या है आपका माउस। माउस भी मान लीजिए आपका यहाँ पर टेन माउस बेकार निकल चुके हैं और किस godown से, बड़ा बाज़ार, टेन फिल करें यहाँ पर, रेट ऑटोमेटिक आएगा आपका, कुछ नहीं करना है। लास्ट तक इंटर। ओके, तो इस प्रकार आप क्या कर सकते हैं कि कुछ चीज़ें परचेस करने के बाद रिटर्न कर सकते हैं, यानी कि आपने कुछ परचेस किया और परचेस करने के दौरान कुछ अगर क्वांटिटी बेकार निकल गई तो उसको रिटर्न आप इस टाइप कर सकते हैं। अब हम करेंगे सेल्स, एफ एट प्रेस करें कीबोर्ड की सहायता से, सेल बिल नंबर चढ़ाए वन, यहाँ से आप कैश में हम सेल कर रहे हैं, मान लीजिए क्या सेल कर रहे हैं हम, आइटम सेल, यानी कि क्या हार्ड डिस्क। टोटल आपके पास यहाँ पर अब शो हो रहा है कि कितनी क्वांटिटी है, एटीन हार्ड डिस्क के आपके पास अट्ठारह पीस पड़े हुए हैं और किस godown में है ये हमारा बड़ा बाजार सिलेक्ट आपको करना है यहाँ पर। इंटर कितनी क्वांटिटी, मान लीजिए आप सेल कर रहे हैं यहाँ पर ten quantity. Okay, enter rate fill करें, मान लीजिए हम यहाँ पर हार्ड डिस्क का रेट डाल रहे हैं बारह सौ रुपये, लास्ट तक इंटर। ये हमने कर दिया सेल। अब हमें करना sales return, यानी कि सेल तो हमने कर दिया लेकिन पार्टी हमें रिटर्न कर रही, कुछ क्वांटिटी बेकार निकल गई सामने वाले के पास, सामने वाले पार्टी के पास। अब हम उसको रिटर्न कैसे करेंगे, यानी कि credit नोट के ऊपर क्लिक करना है आपको और आपको जाना है पर sales return पर। जो भी बिल नंबर हमने चढ़ा कर दिए थे वो बिल नंबर वापस लिखें आप, कैश आइटम सेल और क्या रिटर्न करना चाह रहे हैं हम? हार्ड डिस्क। देखिए आपके पास यहाँ पर एड पीस है, अब रिटर्न हम कर रहे हैं यहाँ पर कितने, किस godown में वापस डालना है हमें, बड़ा बाजार के अंदर। मान लीजिए हम फाइव क्वांटिटी या फोर क्वांटिटी रिटर्न कर रहे हैं, रेट आपका ऑटोमेटिक आ चुका है। लास्ट तक इंटर दबाएँ। तो इस टाइप हम यहाँ पर sales return कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको sale return, purchase return और godown entry अच्छे से समझ आई होगी। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में।